कलेक्टर सौरभ कुमार सुमन द्वारा दिए गए निर्देशों के परिपालन में स्वास्थ्य विभाग की मलेरिया शाखा द्वारा डेंगू नियंत्रण कार्य के लिए सर्विलेंस लार्वा नष्टीकरण कार्य का आयोजन किया जा रहा है तथा नौ सर्वे दलों द्वारा आज मोहन नगर, दीनदयालपुरम, नूरी मस्जिद, शिवनगर कॉलोनी और कालीवाड़ी क्षेत्र में 404 घरों का सर्वे किया गया।
सर्वे के दौरान चौसठ घरों में लार्वा पॉजिटिव पाए गए, जिनका नष्टीकरण किया गया। जिले में अभी तक तेरह हजार चार सौ बावन घरों का सर्वे किया जा चुका है, जिसमें दो हजार चार सौ सैंतीस घरों में लार्वा का नष्टीकरण किया गया है। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर जीसी चौरसिया ने बताया कि जिले में 10 सितंबर को शाम साढ़े पाँच बजे तक छह सौ चौरानवे डेंगू की एलआईजी जांच की जा चुकी है तथा डेंगू एलाइजा टेस्ट में 135 मरीज पॉजिटिव और पाँच सौ उनसठ मरीज नेगेटिव पाए गए हैं एवं अभी तक डेंगू के 130 मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। उन्होंने बताया कि आज 38 डेंगू एलआईजी की जांच की गई, जिसमें 4 पॉजिटिव और 32 नेगेटिव केस पाए गए। उन्होंने बताया कि डेंगू बुखार फैलाने वाला एडिस मच्छर साफ एकत्रित जल में पनपता है तथा डेंगू के नियंत्रण व रोकथाम में जन समुदाय की सहभागिता की अत्यंत आवश्यकता होती है। उन्होंने जन समुदाय से अपील की है कि लार्वा नष्टीकरण और प्रचार प्रसार के लिए आए हुए स्वास्थ्य कर्मचारियों को सहयोग प्रदान करें। साथ ही अपने घरों में रखे गमले, कूलर, टंकियों, सीमेंट, टाको, प्लास्टिक ड्रम आदि का पानी प्रति सप्ताह खाली कर रगड़ कर साफ करके ही पुनः उपयोग करें तथा छत पर रखे टूटे फूटे बर्तनों, टायरों आदि को उचित प्रकार से घरों में रखें ताकि उनमें बारिश का पानी जमा नहीं हो। बीसीएन न्यूज के लिए छिंदवाड़ा से चंद्रशेखर शुक्रवार की रिपोर्ट।